जय श्री राम। आगामी 20 November 2021 को बृहस्पति का होगा कुम्भ राशि में प्रवेश। सामान्यतः बृहस्पति एक राशि को पार करने में लगभग एक वर्ष का समय लगाते हैं, लेकिन वर्ष 2021 में बृहस्पति कुंभ में आए, उसके बाद ये ग्रह वक्री हुए, वक्री होकर मकर राशि में चले, नीच अवस्था में भी गए और लेकिन अब उसके बाद 20 November 2021 को बृहस्पति मार्गी अवस्था से होते हुए चलेंगे कुंभ राशि के अंदर और 13 अप्रैल 2022 तक अपना सफ़र इसी राशि में रखेंगे। यानी इस बार बृहस्पति तेज गति की चाल को चलते हुए शनि की मूल त्रिकोण राशि के अंदर चलते हुए लगभग पाँच महीने के अंदर ही इस राशि को पार कर लेंगे और 13 अप्रैल 2022 के बाद यह बृहस्पति मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। एक नेचुरल शुभ ग्रह जिसको कुंडली के अंदर पांच शुभ जगह का कारक माना जाता है। यदि आपको पैसा चाहिए, धन संचय चाहिए, संतान, शिक्षा, विद्या, हायर एजुकेशन, प्रोफेशनल लाइफ बेहतर हो, भाग्य आपका साथ दे, पैसा आपका रुके, आय के साधन आपके अच्छे हो जाएं, तो उसके लिए कहीं ना कहीं बृहस्पति का बहुत बड़ा योगदान होता है। क्योंकि बृहस्पति यहाँ शनि की राशि में रहेंगे और यह कुंभ राशि है जो कि शनि की वायु तत्व राशि है, साथ ही साथ शनि की मूल त्रिकोण राशि भी है। अब शनि के बारे में भी इसमें देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमेशा कहा जाता है कि ग्रह जिसकी राशि के अंदर मूवमेंट कर रहा है उस व्यक्ति विशेष यानी उस राशि के मालिक को अवश्य देखे कि वह कितना स्ट्रांग है। आप अगर किसी के घर में जाके बैठते हैं तो अगर वह व्यक्ति कोई दबंग है, कोई मजबूत इंसान है, कोई राजनेता है या कोई अधिकारी है, तो आपके मन में अपने आप ही कुछ अच्छी फीलिंग्स आनी शुरू हो जाएंगी। अब बृहस्पति यहाँ शनि की मूल त्रिकोण राशि में है और उस दौरान शनिदेव स्वयं मकर राशि के अंदर मार्गी अवस्था में रहेंगे, यानी शनिदेव का भ्रमण भी अगली राशि यानी कुंभ की तरफ रहेगा मार्गी अवस्था में, और शनिदेव भी लगभग अप्रैल के महीने तक जाते आते वह भी 29 अप्रैल को राशि परिवर्तन करेंगे। यानी शनि का मूवमेंट भी आगे होगा, बृहस्पति का मूवमेंट भी आगे होगा, और ये दोनों प्लेनेट 13 और 22 अप्रैल 29 अप्रैल को राशि परिवर्तन भी करेंगे 2022 में। तो अब बृहस्पति इतने समय काल के अंदर कुंभ राशि को पार करेंगे महज पाँच महीने के अंदर। कुंभ राशि शनिदेव की राशि है जिसमें तीन मुख्य नक्षत्र, जिसमें पहला नक्षत्र आता है धनिष्ठा, जो कि मंगल का नक्षत्र है, बृहस्पति के मित्र का नक्षत्र होता है। तो वहीं दूसरा नक्षत्र होता है शतभिषा, राहु का नक्षत्र है, और तीसरा नक्षत्र होता है पूर्वा भाद्रपद, स्वयं बृहस्पति का नक्षत्र होगा। यानी जब बृहस्पति राहु के नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे तब तो थोड़ा इनके लिए टिपिकल समय होगा, लेकिन मंगल और बृहस्पति के नक्षत्र इनके खुद के लिए बेहतर होने वाले हैं। यानी यदि आपको बृहस्पति की महादशा अंतर प्रत्यंतर चल रही है या आपके जन्म का नक्षत्र धनिष्ठा, शतभिषा या पूर्वा भाद्रपद है, तो यह बृहस्पति का गोचर आप लोगों पर अन्य राशियों के मुकाबले ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा।
तो ये देखना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा बैठा कहाँ है। अगर आपका चंद्रमा कुंभ राशि के अंदर बैठा है और कुंभ राशि में आपका जन्म धनिष्ठा, शतभिषा या पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंदर आया है तो यह यह गोचर आपके लिए अधिक प्रभावशाली होगा या बृहस्पति की महादशा अंतर प्रत्यंतर चल रही हो, क्योंकि यह ट्रांजिट सिर्फ बृहस्पति के ट्रांजिट है। हम यहाँ सिर्फ बृहस्पति के गोचर के बारे में बात करेंगे। तो ये तो थी एक रूपरेखा कि कौन सा प्लेनेट कहाँ से कहाँ मूवमेंट कर रहा है, किस तारीख से किस तारीख के बीच में मूवमेंट कर रहा है, किन नक्षत्रों के अंदर उसका भ्रमण रहेगा, किस राशि के अंदर ट्रांजिट रहेगा। वह राशि के लॉर्ड यानी शनिदेव स्वयं मकर राशि में मजबूत अवस्था में चलते दिखाई दे रहे हैं। अब इस मजबूत स्थिति को या इस बृहस्पति के ट्रांजिट का असर सभी बारह राशियों पर कैसा रहने वाला है, उसके बारे में हम यहाँ विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। चर्चा के विषय को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले हम लेते हैं mesh rashi. यह चंद्र राशि के आधार पर है, यानी चंद्रमा आपका जिस राशि पे बैठा है, यदि एक नंबर में बैठा है तो वो आपकी mesh rashi हुई, या उसके आधार पर आपका बोलता नाम mesh rashi के आता है तो mesh rashi आपकी मानी जाएगी। उसी प्रकार से आप बाकी सभी राशियों को देख सकते हैं, क्योंकि गोचर को सामान्यतः शास्त्र के अनुसार चंद्र राशि से देखने के लिए कहा गया है। तो आइए शुरुआत करते हैं विषय की कि mesh rashi वालों के लिए यह गोचर कैसा। सबसे पहले आप देखिएगा जिस ग्रह का राशि परिवर्तन हुआ, जो ग्रह कुंभ में गया वह आपकी राशि से भाग्य स्थान और द्वादश का मालिक है, यानी एक ऐसा प्लेनेट जो आपके भाग्य को उजागर कर सकता है, एक ऐसा ग्रह है जो आपके भाग्य में वृद्धि करेगा, आपको धन देगा, संतान देगा, संतान का सुख देगा। क्योंकि पंचम भाव से हम शिक्षा और संतान देखते हैं तो पंचम से पंचम नवम से भी इसका विचार किया जाता है। बृहस्पति यहाँ नवमेश हैं, नवमेश होके लाभ स्थान में गोचर करेंगे, शनि की राशि में गोचर करेंगे और शनि उस दौरान आपकी राशि से दशम में स्वग्रही होंगे। इसका मतलब भाग्य आपका साथ देगा। यह स्थिति भाग्य के अंदर प्रबलता देने वाली होगी, यह स्थिति भाग्य के अंदर वृद्धि कराने वाली होगी। साथ ही साथ बृहस्पति का यह भ्रमण शनि की मूल त्रिकोण में है और शनि दशम में है, इसलिए कार्य क्षेत्र को लेकर भी तरक्कियां काफ़ी इस दौरान देखी जाएंगी। बृहस्पति का यह ट्रांजिट राशि से एकादश में है, इसलिए लाभ के अवसर बनेंगे, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगी, पद प्राप्ति होना, प्रमोशन होना, तरक्की होना, इनकम बढ़ जाना भी ऐसे ही कॉम्बिनेशन से देखा जाता है। जब बृहस्पति एकादश में ट्रांजिट कर रहे होते हैं तो उनकी तीस पंचम भाव, पंचम दृष्टि तीसरे घर पे जाती है, यानी इस दौरान किसी न किसी प्रतिभा से, योजनाओं से, टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से स्थान परिवर्तन करके भी लाभ दिला सकता है। साथ ही साथ बृहस्पति का पंचम भाव के ऊपर दृष्टि होना इस दौरान संतान के लिए बेहतर है। संतान की प्राप्ति चाहते हैं, कंसीव करना चाहते हैं, संतान के लिए योजना बना रहे हैं, संतान प्राप्ति के लिए इच्छा रख रहे हैं, तो यह समय आपके लिए उत्तम है। साथ ही साथ बृहस्पति का सप्तम भाव पर दृष्टि होना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि यह समय अवश्य ही विवाह से संबंधित अच्छे संकेत देता है। विवाह नहीं हो रहा है, रुक रहा है, बार-बार रिश्ते आते हैं लेकिन बात नहीं बनती, तो यह दोहरा गोचर आपके लिए बेहतर है, क्योंकि शनि भी दशम भाव से बैठकर सप्तम भाव के ऊपर दृष्टि डालेंगे। तो बृहस्पति द्वादशेश होने के नाते भी आपको यहाँ लाभ ही देंगे, क्योंकि यह खराब घर नहीं है। द्वादशेश का इलेवेंथ में जाना, दूर स्थान से जुड़कर फायदा लेना या दूर स्थान की यात्रा, भ्रमण आदि करना भी इसी कॉम्बिनेशन में देखा जाता है। तो बृहस्पति यहाँ दृष्टिगत भी, स्थिति के अनुसार भी सब तरीके से बेहतर है, चाहे वह शिक्षा हो, चाहे वह संतान हो, सोर्स ऑफ इनकम हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, विवाह वैवाहिक जीवन हो, सभी तरीके से एक उत्तम खुशखबरी आपके लिए यहाँ बृहस्पति दे रहे हैं। अब बात करते हैं वृषभ राशि के लिए यह ट्रांजिट कैसा रहेगा। देखिए, वृषभ राशि के लिए बृहस्पति को एक अच्छा ग्रह नहीं माना जाता, क्योंकि शुक्र और बृहस्पति परस्पर एक दूसरे के शत्रु हैं। शुक्र की यह स्थिर राशि है, शुक्राचार्य इसके मालिक हैं, बृहस्पति इसके लिए अच्छे नहीं हैं। और आपकी राशि से अगर हम देखें तो बृहस्पति अष्टम और एकादश के मालिक भी हो जाते हैं, यानी एक ऐसा ग्रह है जो आठवां घर यानी अड़चन परेशानी देने वाला है, वहीं लाभ के अवसर भी यही ग्रह देता है। अगर हम बृहस्पति को देखें तो बृहस्पति एक नेचुरल बेनिफिक ग्रह है, जिसके लिए कहा जाता है कि शायद अन्य कोई ग्रह बुरा कर सकता है, लेकिन बृहस्पति जहाँ पे बैठते हैं और जहाँ पर दृष्टि देते हैं उस लिहाज से सदैव अच्छे माने जाते हैं। राशि से अष्टम का मालिक बृहस्पति जब राशि से दशम भाव में ट्रांजिट कर रहा हो तो यह समय प्रोफेशनली अप्स एंड डाउन तो देता है, क्योंकि शुक्र इनको अपना शत्रु मानते हैं, दोनों के बीच में शत्रुता अवश्य है। लेकिन दशम भाव में एक नेचुरल शुभ ग्रह बृहस्पति का आना आपके लिए ब्लेसिंग से कम नहीं है। ये कॉम्बिनेशन आपके कार्य क्षेत्र में तरक्की ही देगा, आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि ही कराएगा कहीं ना कहीं, क्योंकि ये दशम भाव में बैठा है। दशम का बैठा बृहस्पति आपको नए नए लोगों से मिलवाता है, संपर्क बनाता है, संपर्क बनाकर फायदा देता है। जब बृहस्पति शनि की राशि में चल रहे हों और शनि आपके भाग्य स्थान में स्वग्रही होकर अच्छी अवस्था में हो, तो इसका मतलब है यहाँ बृहस्पति बुरे फल कर ही नहीं सकते। वह चाह कर भी यहाँ खराब परिणाम नहीं देंगे, क्योंकि वह जिसकी राशि में है वह लॉर्ड बहुत मजबूत है। बृहस्पति एकादशेश होके दशम में है, लाभ के अवसर लगातार देने में सक्षम है। जब बृहस्पति दशम भाव पे होते हैं तो इनकी दृष्टि दूसरे घर पर जाती है। दूसरा घर धन का, वाणी का, कुटुंब का, परिवार का जाना जाता है। बृहस्पति की पंचम दृष्टि जब दूसरे घर पे हो तो यह बोलचाल के माध्यम से धन दिलाने के लिए अच्छा योग माना जाता है। पैसे के लिहाज से अच्छा होता है, पैसे का आना, आय के साधन बढ़ना या धन संचय बढ़ जाना या अचानक से धन का कोई अच्छा लाभ मिल जाना भी बृहस्पति के इसी गोचर से संभव है।
साथ ही साथ हम यहाँ देखेंगे कि शनि की तीसरी दृष्टि भी बृहस्पति की राशि के ऊपर पड़ रही है। इसका मतलब यही है कि यहाँ बृहस्पति शनि की राशि से बैठ के धन भाव को देखते हैं, तो वहीं शनि की तीसरी दृष्टि बृहस्पति की राशि लाभ भाव पर पड़ रही है, जो कि एक अच्छा ही संयोग मैं यहाँ आपके लिए मान सकता हूँ। तो बृहस्पति का संबंध चौथे घर से भी है। चौथा घर भूमि, जमीन, जायदाद, क्रय विक्रय, प्रॉपर्टी के लिए जाना जाता है। बृहस्पति का उसका आशीर्वाद, यानी अवश्य ही अगर आपको चौथे घर से संबंधित दशा अंतर्दशा चल रही है तो बृहस्पति आपको इस कार्य के अंदर सहयोग देंगे, बृहस्पति आपको इस कार्य के अंदर सफलता अवश्य देंगे। तो यह गोचर आपके लिए बेहतर है, जिसमें आप अपने शत्रुओं को भी हराएंगे, अपनी बीमारियों को भी हरा देंगे। देखते हैं मिथुन राशि के लिए ट्रांजिट कैसा है। आपकी राशि से सप्तम दशम के मालिक हैं बृहस्पति। जहां सप्तम भाव से हम आपकी पत्नी को देखते हैं, आपकी प्रोफेशनल लाइफ, पद प्राप्ति, प्रमोशंस, रोजमर्रा की ज़िंदगी, इसको देखा जाता है, तो वहीं दशम भाव से आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपके कर्म दिखाई देते हैं। अब बृहस्पति अभी तक तो नीच के थे, लेकिन अब वो कुंभ में प्रवेश कर गए हैं। राशि से नवम में गया हुआ बृहस्पति भाग्य में उन्नति में सहायक है, क्योंकि बृहस्पति को इस भाव का कारक भी कहा जाता है। बृहस्पति को धन वृद्धि के लिए माना जाता है, बृहस्पति को भाग्य वृद्धि के लिए माना जाता है। धार्मिक क्रियाकलापों के अंदर किसी न किसी प्रकार का कोई ना कोई कनेक्शन बनाएगा, कोई धार्मिक यात्रा कराएगा, क्योंकि बृहस्पति जब नौवें घर में ट्रांजिट कर रहे होते हैं तो उनकी तीसरे घर पे दृष्टि जाती है। ये कॉम्बिनेशन अवश्य ही आपको किसी न किसी यात्रा, तीर्थ यात्रा, धार्मिक कार्य, धार्मिक तीर्थ यात्राओं से जोड़ने में सक्षम है। वहीं बृहस्पति सप्तम के मालिक होकर नौवें घर में है। इस दौरान किया गया विवाह भाग्य उन्नति के संकेत देता है, या कह सकते हैं पत्नी या साझेदार के द्वारा आपके भाग्य में उन्नति होना तय दिखाई देता है। वहीं राशि से दशम के मालिक नवम भाव में है, तो ये एक अपने आप में अच्छा कॉम्बिनेशन हो रहा है, क्योंकि दशम का मालिक जब नवम में जाए तो यह कर्म और भाग्य का एक अच्छा गठजोड़ दिखाई देता है। जब बृहस्पति नवम भाव में ट्रांजिट कर रहे हैं तो वहाँ से बैठकर वे एक, पाँच, नौ इन भावों को दृष्टियों से संबंध बनाते हैं, जो कि ये तीनों भाव लक्ष्मी त्रिकोण के भाव कहलाते हैं। इसलिए बृहस्पति उन सबको एक्टिवेट करते हैं। यहाँ पर बृहस्पति शनि की मूल त्रिकोण राशि में है और शनि होंगे अष्टम में स्वग्रही, तो अवश्य ही ग्रह अगर अष्टम में है लेकिन अड़चनों वाला तो है, यानी बृहस्पति यहाँ अपने पूर्ण फल तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन इतने फल लगातार आपको देते रहेंगे जो आपके कार्य को चलाता रहे, क्योंकि बृहस्पति की स्थिति बहुत अच्छी है। वह जिस घर में है वो व्यक्ति यानी वो राशि के मालिक शनि देव राशि से अष्टम में होंगे, जो थोड़ी बहुत अड़चने देंगे लेकिन कार्य सुचारू रूप से चलते रहेंगे। तो बृहस्पति की स्थिति जहाँ के मालिक हैं, जहाँ उनको दृष्टि दे रहे हैं, वह एक अच्छा ही संयोग है।
आइए देखते हैं कर्क राशि के लिए यह स्थिति कैसी रहने वाली है। कर्क राशि चंद्रमा की राशि है और बृहस्पति उनके परम मित्र हैं। आपकी राशि से भाग्य स्थान के मालिक हैं बृहस्पति, छठे स्थान के मालिक हैं बृहस्पति, यानी छठा स्थान ये वह ग्रह है जो आपसे संघर्ष कराएगा, आपसे मेहनत कराएगा, तो यही वह ग्रह है जो आपके भाग्य में उन्नति भी देगा। अब चंद्रमा से यानी आपकी राशि से बृहस्पति का अष्टम भाव में ट्रांजिट होगा। एक नेचुरल शुभ ग्रह होने के कारण ग्रह जब अष्टम में, राशि से अष्टम में जाता है तो ये पैसों के अंदर खिंचावट अवश्य देता है, क्योंकि बृहस्पति धन के प्योर कारक माने जाते हैं। वहीं बृहस्पति आपकी राशि से भाग्य स्थान के मालिक हैं। अब ये कॉम्बिनेशन आप देखिएगा कि ये धन के कारक भी हैं और ये आपके भाग्य के मालिक भी हैं। राशि से अष्टम में आ गए। अष्टम में किसी शुभ ग्रह का जाना उसके अंदर कुछ कमी पैदा करता है, क्योंकि एक शुभ ग्रह अच्छे भावों में ही अच्छे फल देता है। जब एक शुभ ग्रह अच्छे भावों में ट्रांजिट ना करे तो उसे अपने फल देने में परेशानी आती है। वहाँ पर शनि की राशि यानी शनि की मूल त्रिकोण राशि के अंदर बृहस्पति हैं और शनि राशि से सप्तम में स्व राशि के होकर ट्रांजिट कर रहे होंगे। इसका मतलब है ये वो कॉम्बिनेशन है जो आपको प्रयास कराएगा लेकिन लाभ अवश्य देगा, क्योंकि शनि मजबूत है। जब बृहस्पति राशि से अष्टम में हो और बृहस्पति की पूर्ण सप्तम दृष्टि धन के भाव पर पड़ रही है, इसका मतलब अवश्य ही यह योग आय के साधन जुटाने में सक्षम होगा। लगातार किसी न किसी प्रकार से पैसे देता रहेगा, किसी न किसी प्रकार से धन की स्थिति बनाकर रखने वाला है। बृहस्पति की दृष्टि चौथे और द्वादश भाव पर भी है। जहां चौथा घर भूमि जमीन जायदाद का होता है, वहीं बारहवां घर इन्वेस्टमेंट खर्च का होता है। यानी यह वह समय होगा जो आपको किसी न किसी प्रॉपर्टी, भूमि, जमीन जायदाद, प्लॉट आदि पर खर्च कराकर इन्वेस्टमेंट कराने वाला होगा। साथ ही साथ कभी-कभी कुछ लोग अपने घर में प्रवेश करना चाहते हैं, मकान बना रहे हैं, उसमें प्रवेश कर जाएंगे, या पोजीशन नहीं मिल रहा है तो पोजीशन मिल जाएगा। तो आपकी लिए ये ट्रांजिट अपने आप में काफ़ी बेहतर है। अब हम बात करेंगे सिंह राशि के लिए ये कैसा रहेगा। सिंह राशि से बृहस्पति पंचमेश यानी त्रिकोण स्थान के मालिक हैं। पंचम भाव से हम लक्ष्मी देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम बुद्धि सद्बुद्धि योजनाएं देखते हैं, क्योंकि जब आपकी बुद्धि ठीक प्रकार से कार्य करेगी तो यह आपको लक्ष्मी भी देगी। अब आपकी राशि से सप्तम में बृहस्पति यानी पंचम का मालिक सप्तम में बुद्धि योजनाओं के द्वारा धनदायक साबित हो रहा है।
शनि की मूल त्रिकोण में है और शनि छठे घर में है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सफलता देता है, क्योंकि पंचम भाव शिक्षा का भाव है, तो ये कंपटीशन के लिए अच्छा है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए अच्छा है, शत्रुओं को हराने के लिए अच्छा है, कार्य क्षेत्र में प्रगति कराने के लिए बेहतर है। जब बृहस्पति पंचमेश होके सप्तम में चलें तो उनकी दृष्टि आपके एकादश, आपकी राशि और तृतीय पर आती है, यानी आप अपनी बुद्धि योजनाओं के द्वारा तो लाभ लेंगे ही लेंगे, पद प्राप्ति भी करेंगे, यानी सामाजिक रूप से भी आपको उस दौरान कोई ना कोई अच्छा पद मिलने की स्थिति साफ तौर पर दर्शित हो रही है। बृहस्पति का संबंध पंचमेश होके एकादश भाव पर दृष्टि होना आय के साधनों को जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आय के नए नए साधन बनाएगा, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं आपके बृहस्पति। आपको बस अपनी योजना, अपनी बुद्धि पर कार्य करना है। कन्या राशि के लिए देखें तो राशि से चतुर्थ और सप्तम के मालिक हैं बृहस्पति, जो राशि से छठे में चल रहे हैं। अब चौथे घर का मालिक अगर छठे घर में जाता है तो उस दौरान आपको अपनी पारिवारिक शांति के लिए काफ़ी प्रयास करने पड़ेंगे। घर के अंदर कलह ना हो जाए, घर के अंदर वातावरण खराब ना हो, उसका विशेष ध्यान रखें। इस दौरान अपने स्वास्थ्य का भी आपको विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि बृहस्पति छठे घर में है। स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए संघर्ष करते रहना पड़ेगा, अपनी लाइफ स्टाइल को सुधारना पड़ेगा। जब बृहस्पति राशि से छठे घर में हों और वो सप्तमेश भी हैं तो इस दौरान पति के साथ तालमेल कोई ज़्यादा बेहतर नहीं बन पाएगा। लेकिन क्योंकि ग्रह शनि की मूल त्रिकोण राशि के अंदर हैं और शनि राशि से पंचम में स्वग्रही होकर चल रहे होंगे, इसका मतलब है अगर छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम्स आएगी तो शनिदेव उसको सॉल्व कर देंगे। राशि से छठे घर में जब बृहस्पति जाता है तो यह धन के खर्च के लिए भी जाना जाता है। किसी विशेष कार्यों के लिए धन खर्च होना, किसी मांगलिक कार्यों के लिए धन खर्च होना, या किसी कार्य को पूर्ण करने के लिए आपने कोई लोन ले लिया, आपका जो जुड़ा हुआ पैसा है वो आपका ख़त्म हो गया, या आपने कोई इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा ले लिया, वह भी इसी बृहस्पति से संभव है। क्योंकि बृहस्पति का संबंध छठे घर से बैठ के जब दशम से आए तो यह नौकरी करने वाले लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा माना जाता है। बृहस्पति का संबंध द्वादश भाव से है तो द्वितीय भाव से भी है। जहां ये ग्रह खर्च करा रहा है वहीं यह ग्रह धन संचय के योग भी दिखा रहा है। धन का कारक होने के कारण यह ग्रह सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाने में भी सक्षम है। लेकिन विशेष तौर पे आप अपनी पारिवारिक स्थिति, अपनी मैरिड लाइफ एवं अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। तुला राशि के लिए यह गोचर कैसा है? तुला राशि के मालिक शुक्र हैं और यह शुक्र की वायु तत्व राशि है। बैलेंसिंग राशि होती है, सभी परिस्थितियों में एडजस्ट करने वाले ऐसे लोग देखे जाते हैं, लेकिन बृहस्पति इनके मित्र नहीं हैं। बृहस्पति आपकी राशि से दो खराब स्थान तीन छः के मालिक हैं। तीसरा घर संघर्ष, योजना, पराक्रम, हिम्मत, साहस इसके लिए जाना जाता है। तो छठे घर से हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, आपका संघर्ष होना, जीवन के अंदर शत्रु आपको चोट पहुंचा रहे हैं, शत्रु आपको परेशान कर रहे हैं या बाधा डाल रहे हैं, यह सब जीवन में छठे घर से देखा जाता है। अब छठे और तीसरे के मालिक राशि से पंचम में ट्रांजिट करेंगे। देखिए, भाव के बारे में बात करें तो राशि से पंचम भाव एक शुभ भाव है, उसके अंदर शुभ ग्रह बृहस्पति जाएगा तो नुकसान नहीं करेगा। भले ही शुक्राचार्य बृहस्पति को अपना शत्रु मानते हों, लेकिन बृहस्पति शत्रु होने के बावजूद भी नुकसान नहीं करते हैं, क्योंकि बृहस्पति एक नेचुरल शुभ ग्रह है। यह ग्रह धन का प्रबल कारक है, यह ग्रह संतान देने वाला है, हायर एजुकेशन देने वाला है, भाग्य क्रम लाभ में वृद्धि करने वाला भी माना जाता है। आपकी राशि से पंचम में है बृहस्पति, तो यह आपके पंचम भाव के ऊपर एक शुभ प्रभाव पड़ता दिखाई दे रहा है। जब पंचम में शुभ प्रभाव पड़ता दिखाई दे रहा है तो यह आपकी एजुकेशन के लिए और आपकी संतान प्राप्ति के लिए अच्छा है। लेकिन जब वह तीन छः का मालिक हो जाता है तो अवश्य ही इन चीज़ों में अड़चने तो देता है, क्योंकि छठे का मालिक जहाँ जिस भाव में बैठता है उस भाव से संबंधित संघर्ष देता है या उस स्थान से संबंधित रोग भी दे सकता है। अब छठे का मालिक पंचम में हो तो लीवर के रोग, फैट के रोग, चर्बी के रोग, कोलेस्ट्रॉल के रोग, पेट से संबंधित समस्या देने में सक्षम है। लेकिन बृहस्पति की दृष्टियों के बारे में बात करें तो पंचम में बैठा हुआ बृहस्पति अकेला ही एक पाँच नौ भाव से संबंध बनाता है, जिसको हम कहते हैं लक्ष्मी त्रिकोण भाव को कवर करना। बृहस्पति की दृष्टि भी एकादश भाव पे पड़ती है, जो कि लाभ के अच्छे अवसर बनाने में सक्षम है। तो जहां एक तरफ ये ग्रह आपका शत्रु है, लेकिन आपके लिए नुकसानदायी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसका एक विशेष और मुख्य कारण यह है कि बृहस्पति यहाँ शनि की राशि में है और शनि आपकी राशि से चौथे घर में ट्रांजिट कर रहे हैं। इसका मतलब है कि यह ग्रह मजबूत अवस्था में है, ग्रह जिसकी राशि में है वो लॉर्ड केंद्र में चल रहा है स्वग्रही होकर, इसलिए यह कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत अच्छा। वृश्चिक राशि के लिए यह कॉम्बिनेशन अपने आप में एक बहुत अच्छा फल देने के लिए बिल्कुल तैयार है, क्योंकि बृहस्पति आपकी राशि से दूसरे और पांचवें के मालिक हैं। दूसरा घर जो कि बोलचाल, भाषा शैली, वाणी, कुटुंब, पैसा, धन, धन संचय के लिए जानते हैं, वहीं जहीं पंचम भाव से हम विद्या, बुद्धि, शिक्षा, संतान इनके जाना जाता है। और बृहस्पति तो इन दोनों भाव के कारक भी हैं, इन दोनों भावों के मालिक भी हैं, आपकी राशि के मित्र भी हैं और राशि से चौथे घर में चल भी रहे हैं। इसका मतलब बृहस्पति अपने पूर्णतः अच्छे बेहतर परिणाम देने में सक्षम है। जब बृहस्पति चौथे घर में ट्रांजिट करे, पारिवारिक खुशियों के लिए जाना जाता है, परिवार को एक साथ जोड़ना, कुटुंब के लिए अच्छे कार्य करने के लिए जाना जाता है, संतान से सहयोग मिलेगा, बोलचाल से पैसा कमाएंगे। बृहस्पति का संबंध दूसरे घर का मालिक बृहस्पति चौथे में बैठ के दशम को देखता है। इसका मतलब है दूसरा घर वाणी, चौथा घर जनता पब्लिक और दसवां घर प्रोफेशनल लाइफ। आप अपनी बोलचाल से के माध्यम से सामाजिक रूप से अच्छे और बेहतर रूप से निखरने वाले हैं। आने वाले समय में लोग बाग आपकी भाषा शैली, आपके व्यवहार के कारण अच्छी महसूस करेगी, आपके साथ जुड़ने का प्रयास करेगी, आपके साथ काम करने का प्रयास करेगी, या कह सकते हैं आप अगर कोई काम करते हैं तो उसकी सेवा लेने के लिए आपसे तैयार है यह कॉम्बिनेशन। तो बृहस्पति पंचमेश होने के कारण संतान देने में सक्षम है, संतान वर्धक है, संतान से सहयोग देगा। शिक्षा, हायर एजुकेशन, बुद्धि के लिए भी बहुत अच्छा ये बृहस्पति माना जा रहा है। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए अति सुंदर योग बृहस्पति का बन रहा है। आइए बात करते हैं धनु राशि के बारे में। धनु राशि आपकी स्वयं की राशि है, यानी आपके राशि के ही मालिक बृहस्पति हैं। साथ ही साथ यह बृहस्पति आपकी राशि से चतुर्थ के मालिक भी हैं। अब इन बृहस्पति का ट्रांजिट कहाँ हुआ है? धन भाव में, सॉरी तीसरे भाव में हुआ है। देखिए सबसे पहले आप ये देखिए, राशि से तीसरे घर में बृहस्पति गए। वह बृहस्पति शनि की राशि में है और शनि राशि से दूसरे घर के अंदर ट्रांजिट कर रहे हैं। इसका क्या मतलब है कि ग्रह जिसकी राशि में है वो प्लेनेट बहुत मजबूत है, वो प्लेनेट राशि से दूसरे घर में अच्छी प्रकार से बैठा हुआ है। इसका मतलब हो गया कि हाँ, राशि से तीसरे घर में बृहस्पति का जाना धनदायक होगा। राशि से तीसरे में बृहस्पति का जाना आपके कार्य क्षेत्र में ख्याति देगा, प्रसिद्धि देगा। अगर आप ऐसे किसी काम में हैं जहां बहुत ज़्यादा बोलने का काम हो, लिखने का काम हो, हाथों से संबंधित काम हो, आप प्रीचिंग्स देते हैं, उपदेश देते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आप यूट्यूबर हैं, आप मीडिया के रिलेटेड कोई कार्य करते हैं, आप लिखने लिखाने का काम करते हैं, आप राइटर हैं, आप सिंगर हैं, आप डांसर हैं, तो उन सब लिहाज से अगर ये देखें तो ये कॉम्बिनेशन अपने आप में प्रबल ही होता दिखाई दे रहा है। तो कुल मिलाकर ये कॉम्बिनेशन मजबूत है। बृहस्पति आपके लिए मान सम्मान भी बढ़ाएंगे, बृहस्पति आपके लिए योजना भी बनाएंगे। तीसरे घर में राशि के मालिक का जाना शॉर्ट जर्नी से फ़ायदा देता है। बृहस्पति का संबंध नवम और एकादश से बन रहा है। इसका मतलब है भाग्य में वृद्धि के लिए अच्छा है, लाभ दिलाने के लिए अच्छा है, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाने के लिए अच्छा माना जाता है। तो बृहस्पति अपने आप में यहाँ अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहा है। ये ट्रांजिट आपके लिए बेनिफिशियल है। आप अपनी योजनाओं पर लगातार कार्य कीजिए, क्योंकि ये गोचर है और ये गोचर आपको सौ फीसदी परिणाम देने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा है।
अब बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए यह स्थिति कैसी है। सबसे अच्छी बात यह है कि मकर राशि के स्वामी शनि अपनी ही राशि में मजबूत अवस्था में चल रहे हैं। वहीं आपकी राशि यानी दूसरी जो आपकी कुंभ राशि है, शनि की जो कुंभ राशि है, उसमें बृहस्पति का ट्रांजिट हो रहा है। शनि मजबूत अवस्था में है क्योंकि शनि उस राशि के मालिक हैं। इसका मतलब बृहस्पति यहाँ ना चाहते हुए भी अच्छे परिणाम देने वाला ग्रह होगा। दूसरे घर के अंदर बृहस्पति जा रहा है, एक नेचुरल शुभ ग्रह होने के कारण यह धन के लिए अच्छा है। लेकिन अगर इसे हम आपकी राशि से स्वामित्व के आधार पर देखें तो राशि से द्वादश और तीसरे का मालिक है बृहस्पति। द्वादश भाव खर्चों के लिए जाना जाता है, इन्वेस्टमेंट के लिए जाना जाता है। वहीं तीसरा घर शॉर्ट जर्नीज यात्राओं के लिए जाना जाता है। अब ऐसा एक ग्रह तीसरे घर, दो राशि से दूसरे घर में आया तो आप ये तो समझिए कि वह ग्रह शुभ ग्रह होने के कारण, शनि की मूल त्रिकोण में होने के कारण धन तो दे सकता है। लेकिन अगर आप धन संचय की बात करते हैं, किसी प्रकार का कोई बहुत बढ़िया धन का आगमन होना या अच्छा मोटा पैसा हाथ लग जाना, ऐसा ये कॉम्बिनेशन नहीं देता, क्योंकि वह आपकी राशि से जिन स्थानों का मालिक है वह स्थान अच्छे प्रबल नहीं है। लेकिन शनि की मूल त्रिकोण में होने के कारण, शनि के स्वग्रही होने के कारण इस ग्रह के अंदर इतना बल है कि यह आपको अच्छे किसी न किसी प्रकार से साधन बनाकर रखेगा। क्योंकि आप ये देखिए, जब बृहस्पति दूसरे घर में भ्रमण करते हैं तो उनकी पंचम दृष्टि छठे पे है और सप्तम दृष्टि अष्टम पे। दोनों ऐसे भाव हैं जो छः और आठ हैं। अंत में बाद में नौवीं दृष्टि उनकी दशम पे आती है, यानी पहले तो उसको संघर्षों से और अड़चनों से गुजरना पड़ेगा। बृहस्पति पहले आपके संघर्ष और अड़चनों की रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, तब कहीं जाके वो कर्म कराएंगे। तो प्लेनेट कर्म करने के लिए तो तैयार है, लेकिन उतना पूर्ण अच्छा सहयोग ये प्लेनेट आपको नहीं दे पाएगा, क्योंकि नेचुरल बेनिफिट होने के कारण तो अच्छा है, लेकिन स्वामित्व होने के आधार पर अच्छा नहीं है। इसलिए मैं इसको यहाँ फिफ्टी फिफ्टी ही अच्छे परिणाम मान सकता हूँ। आइए बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लिए बृहस्पति अकेला वो ग्रह है जो महान धन योग बनाने में सक्षम है, क्योंकि धन के प्रबल भाव कौन से कहे जाते हैं? देखिए, दूसरा घर, पांचवा घर, नौवां घर और ग्यारहवां घर, दो पाँच नौ ग्यारह कुंडली के वह भाव हैं। अगर इनके भाव के मालिक आपस में कनेक्टेड हो जाएं तो इनसे बड़ा कोई भी धनयोग नहीं होता। कुंभ राशि शनि की राशि है। आपकी राशि से एकादश और द्वितीयेश के मालिक बृहस्पति आपकी राशि में दिग्बली होकर चल रहे होंगे, तो ये कॉम्बिनेशन आय के साधन देगा, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाएगा, पैसे को अच्छी तरीके से बढ़ाने के लिए सक्षम होगा। ये कॉम्बिनेशन किसी न किसी माध्यम से आपके लिए धन को लगातार लाता रहेगा। इसको कहते हैं मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम देना।
आय के एक से अधिक साधनों के द्वारा पैसा कमाना। तो ये तो बृहस्पति ने बनाया, दूसरे और पंचम एकादश के मालिक होकर राशि में चलना। अब बृहस्पति पंचम और नवम को अपनी दृष्टि भी देते हैं। बृहस्पति की पंचम दृष्टि शिक्षा, विद्या, बुद्धि स्थान पर है, उसके लिए अच्छा है, संतान प्राप्ति के लिए अच्छा समय है, संतान कंसीव करने के लिए अच्छा समय है, शिक्षा की शुरुआत के लिए अच्छा समय है, हायर एजुकेशन के लिए अच्छा समय है। नौवें भाव पर दृष्टि है, धार्मिक क्रियाकलापों के लिए अच्छा है, पीएचडी, रिसर्च, नेट आदि कराने के लिए भी बहुत अच्छा योग ये माना जाता है। तो बृहस्पति की अगर दशा अंतर्दशा आपको चल रही हो तो आप समझ लीजिए आपके लिए बहुत अच्छा समय बृहस्पति लेकर आ रहे हैं, क्योंकि यह योग बहुत शुभ है। अब बात करते हैं बृहस्पति की दूसरी एवं आज की श्रेणी में अंतिम राशि मीन राशि के बारे में। मीन राशि बृहस्पति उसके मालिक, वहीं धनु के मालिक भी बृहस्पति हैं। अब आपकी राशि से बृहस्पति ने स्वयं आपकी राशि का कार्यभार यानी आपके शरीर, आपकी बॉडी, आपकी लाइफ स्टाइल, आपका मान सम्मान का पदभार संभाला है, तो राशि से दशम के मालिक यानी क्रियाकलाप, कार्य, सोर्स, सोर्स ऑफ इनकम कह सकते हैं, प्रोफेशनल लाइफ कह सकते हैं, आपके रोज के कर्म कह सकते हैं, टेंथ हाउस से देखे जाते हैं। उसका मालिक क्या है? राशि का मालिक राशि से द्वादश में गया। क्या हो रहा है? एफर्ट्स बढ़ेंगे, व्यक्ति को पहले के मुकाबले ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा। राशि का मालिक जब द्वादश में हो एफर्ट्स बढ़ते हैं। राशि का मालिक जब द्वादश में हो खर्च बढ़ता है। राशि का मालिक जब द्वादश में हो दूर स्थान से जुड़कर पहले इन्वेस्टमेंट किया है, इन्वेस्टमेंट के बाद लाभ मिलता है। जो लोग बारहवें घर से संबंधित काम करते हैं, जैसे एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, अपने सामान को दूर स्थान पर भेजते हैं, बाहर के लोगों से संपर्क बनाकर कार्य करते हैं, या ऐसा समझ सकते हो मेडिकल लाइन से रिलेटेड काम कर रहे हैं, टैक्स से संबंधित काम कर रहे हैं, वकालत से संबंधित काम कर रहे हैं, मेडिसिन, दवाई, लेबोरेटरी, इनसे संबंधित काम करते हैं, तो उस लिहाज से बृहस्पति अच्छा है। अगर ऐसा नहीं है तो राशि का स्वामी जब राशि से द्वादश में जाता है तो एफर्ट्स तो बढ़ाता है, पैसा तो देता है, लेकिन पैसे को जोड़ने की इतनी क्षमता नहीं देता, किसी न किसी कारण से पैसा हाथ से निकलता रहता है। अब राशि से दशम का मालिक भी है, दशम का कनेक्शन द्वादश से, यानी आपका व्यापार बाहर गया, आपकी नौकरी बाहर गई, आप बाहर से जुड़े, आप विदेशों से जुड़े, चाहे नौकरी के बदौलत जुड़ो, चाहे कार्य क्षेत्र के तौर पर जुड़ो, चाहे व्यवसाय करने के तौर पर जुड़ो, लेकिन उन सभी लिहाज से देखें तो बृहस्पति अच्छा भी है। इसको आप दूरगामी योजना के हिसाब से सुनो।
कि भाई अप्रैल 2022 के बाद बृहस्पति को मीन राशि में आना है, यानी पाँच महीने का सफ़र तो हो सकता है आपके लिए कुछ टफ हो, कुछ टफ, पूरा टफ नहीं, कुछ टफ हो, लेकिन जब बृहस्पति मीन में पहुंचेंगे तब तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। तब तो ले ये कॉम्बिनेशंस आपके लिए लगातार कार्य क्षेत्र में वृद्धि देगा और मान सम्मान भी दिलाएगा। छोटे मोटे हेल्थ इश्यूज दे सकता है ये कॉम्बिनेशन, खासतौर पे जब जब आपको बृहस्पति की महादशा अंतर प्रत्यंतर चल रही हो। तो देखिए इसका विशेष तौर पे आपको थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना होगा, खास तौर पे हेल्थ का। पैसा कहाँ खर्च कर रहे हो, पैसा कहाँ लगा रहे हो, उसके बारे में विचार करो, तभी ये ग्रह आपको अच्छे फल दे सकता है। तो देखिए ये था मेरा आज का विषय कि बृहस्पति देव जो कुंभ राशि में भ्रमण करेंगे 20 नवंबर से लेकर 13 अप्रैल तक, तो ये ट्रांजिट, ये समयकाल आपके लिए या सभी 12 राशियों के लिए कैसा रहने वाला है उसके बारे में मैंने यहाँ विस्तृत रूप से चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।